हेलो बच्चो आज हम लोग कॉंसंट्रेशन ओफ सिल का जीरो फाइब सिरिस देखेंगे अब इसमें हम लोग को मॉलिलिटी देखना तो मॉलिलिटी ऐसा है कि इसमें मोर फ्रैक्शन भी मॉलरिटी नॉर्मिलिटी वैलेंसी फैक्टर जितना हम लोग पीछे प्रीवियस पर उसके हैं वो सारे को इसमें को रिकाल करना और हो विसंपर इसमें भी नुमर्कल क्लें से घापरंना नहीं है नुमर्कल को सारा चीज उन्हारा क्लियर होता जाएगा और उसके लिए क्या स्टेप बाइसिप के लिये आपको बीडियो जो है वो देखना पड़ेगा 지ло दे औ और फॉर्मूला को याद किये हुए हैं आपका काम नहीं चलने वाला है इसलिए आपको वीडियो के साथ इस्टेप बाई इस्टेप यह फॉर्मूला को जो क्या करना है रिविजन करना है अब देखो कि मॉले लिटी जो है जिरो फाइब सेरीज में मॉले लिटी क्या होगा यह स्पेलिंग क्या है लगवग मॉले लिटी से मिलता जूलता है यह मॉले लिटी है अब मॉले लिटी हमारा क्या होगा कि नंबर ओफ मोल्स और सॉल्यूट डिजॉल्विंग वन केजी और वन थाउसंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट इसको एक्सप्रेस कैसे करेंगे कि को यह हमारा सॉलूशन है अब इस सॉलूशन के अंदर एन्वी इसको हमनों क्या पड़े थे हैं नम्मर आफ नम्मर आफ मॉल आफ सॉल्यूट नम्मर आफ मॉल आफ सॉल्यूट बिजॉल्विंग यह सॉलूशन कैसा है यहाँ पे वन केजी और वन थाउसंड ग्राम क्या होगा शॉल्वेंट 1000 ग्राम ऑफ सॉल्यूट बोले हैं यहाँ सॉल्यूशन नहीं यहाँ पे क्या बोले हैं सॉल्वेंट बोले हैं सॉल्वेंट आपका क्या हो सकता है वाटर हो सकता है है का सावेंट जो सअसे सिंपलन चीनी और पानी सुगर और ब्रोटर जो है यह distinction जो है यह मॉलिलिटी का है सुखर हो गया सोल्यूट और सॉल्वेंट हो गया आपका वाटर तो यहां पर यह आपका अई डेफरेशन है कि वेल्ण कि नम्मर आफ कि वे नम्मर आफ कि मोल आफ सॉल्यूट नम्मर आफ मोल आफ सॉल्यूट एक्स्प्रेस भाइ एंवी हम लोग पढ़े हैं गोल में वे नम्मर आफ मोल आफ सॉल्यूट दिसल्ड इन वन केजी और वन थाउजन ग्राम आफ सॉल्वेंट 1000 ग्राम आफ सॉल्यूट इच काड़ क्यों का मोलाइलिटी वे इस डेफिनिशन है वे नम्मर आफ बोस आफ सॉल्यूट दिसल्ड इन वन केजी और 1000 ग्राम आफ सॉल्वेंट इच काड़ मोलाइलिटी ठीक है अब यह याद करो कि यह वाटर है और यह सुगर है इसके अंदर जो है सॉल्यूट जो डिजॉल्व रहेगा यह क्या करागा मोलाइलिटी और मोलाइलिटी को एक्सप्रेस करेंगे हम लोग इस एक्सप्रेस वाई इस्माल एम इस्प्रेस वाई इस्माल एम इस्माल एम क्यापिटल एम से कही इंडिकेट करते हैं मोलाइलिटी जो हम लोग प्रिवियस में पर चुके हैं पहले पर चुके हैं ठीक हैं अब जो हैं इस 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 वेट बाई वेट कॉम्बिनेशन इस वेट बाई वेट कॉम्बिनेशन यह अभी आगे एक्सप्रेस करें हम क्या मिलीग हैं तो फिर से सुन लोग कॉंसांडरेशन और सुलूशन को हम लोग मॉनिलिटी के टर्म में एक्सप्रेस कर दें यह हमारा क्या है सिरीज जिरो फाइब है कि इस वन केजी और वन ताउसन ग्राम ओप सॉल्वेंट अगर वाटर हो और उसके अंदर जो है नम्मर ओफ मोल अप्सोल्वेंट यानि कि सुगर होगा सॉल्ट होगा है ना जिसोंग होगा तो वो क्या कहलाएगा आपका मॉनिलिटी कहलाएगा और इसी को हम लोग जो है डेफाइन किये हैं नम्मर ओफ वोल्स अप्सोल्वेंट इस वन केजी और वन ताउसन वन केजी आप लोग को पता होगा वन केजी इसको इसको इसमालन से इंडिकेट करेंगे इस वेट वाइए वेट कंबिनेशन इसको नोट करने में जल्द इसको इसको नोट करो हो गया है चलिए अब तो है इसका फॉर्मूले कैसे हमनों डेराइफ करेंगे मॉलिटी का जो फॉर्मूला है यह हमनों कैसे डेराइफ करेंगे इसका है फॉर्मूला मैथमेटिकल फॉर्मूला अब यहां पे बोलना क्या है फिर उसी तरसे सिल्ज डब्लू ग्राम औप सॉल्वेंट डब्लू ग्राम औप सॉल्वेंट कंदेज इसका डब्ला स्वल्वेंट कि फॉर्म कि डवती कंदेञित ग्राम औपट ग्राम औप weight of solvent को हम लोग A से इंडिकेट करते हैं, यह आपको पता होगा, starting में हम लोग A को solvent और B को solute express कर चुके है, तिक है, जहां-जहां B रहेगा वो solute, जहां-जहां A रहेगा, वो क्या हो जाएगा, सॉल्वेंट हो जाएगा, अब जो है, डब्लू ए, ग्राम, आप सॉल्वेंट है, एन भी बहुत सब्सक्राइब, यह एडाव जिए, एफ़ोर, सॉल्वेंट, अब कितना में निकालना है, वन थाउजन ग्राम जब सॉल्वेंट कर लेंगे, एन भी, क्रोस, वन थाउजन, डिवाइड वाई, वेट आफ, सॉल्वेंट, यह हमाला जो जो है, मैथमेटिकल फॉर्वूला है, हम लोग इसी को बोलेंगे, यह एड़ इस, स्मॉलन, और स्मॉलन जो हमारा हो गया, एन भी, क्रोस वन थाउजन, डिवाइड वाई, वेट अफ ए, और नमबर ओफ मोल अफ सॉल्वेंट बराबर क्या आता है, जल्दी बलो, हाँ छोटे, बल बीटा, क्या होगा, नमबर ओफ मोल सॉल्वेंट, अरे यहाँ धात नी प एन भी बराबर, वेट ओफ बी, और मोलर मास ओफ बी होता है, तो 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 किया, वेट ओफ बी, मोलर मास ओफ बी, जिसको एम नाट बोल रहते हैं, नो, क्रोस, वन थाउजन, अपॉन, वेट ओफ ए, यह क्या हमारा है, मॉनलिटी का फॉर्मूला होगा, अब क्यों हमनों बोले थे, कि इसी इंडिकेट करते हैं, वेट बाई, वेट, यह देखो, एक इसका है, सोल्यूट, निम्रेटर, और डिनोमिनेटर जा रहा है, सॉल्वेट, यहनि कि डबलू एक जो है, डबलू भी अपान, डबलू ए, यह होगे हैं, तो हम लोग बताएं वेट अपसोल्यूट, अब देखो, यहां से, रिस्ता खपने ही होने वाला है, अब यहां से रिस्ता और बढ़ने वाला है, डबलू एक यह क्या होता है, हम बोग पढ़ चुके हैं, वेट अपसोलूशन, यह देखो, सोलूशन क्या होगा, वेट अपसोलूशन में क्या हो दब्लू ए सॉल्वेंट प्लस डब्लू भी सोल्यूट होता है तो यहां पर डब्लू ए अगर दिया रहे है तो हम दो क्या पूट करेंगे यहां से यहां से वेट आप सॉल्वेंट निकालेंगे और यहां पर हम लोग क्या करना है पूट कर देना है कभी कभी कोश्चन में डेंसिटी भी इवन एंसियाटी के कोश्चन में है जिसका नुमर्गर जो है और इंदेक्स का भी नुमर्गर ले उसमें जो है डेंसिटी पर कोश्चन है अगर आपके कोश्चन में डेंसिटी गिवन है डबलू ए यहां से फाइंड आउट करके यहां पर पूट कर देना है और अगर डेंसिटी दिया है तो डेंसिटी इक्वल टू हम लोग क्या पड़ चुके है वेट ऑप सोलुशन डिवाइद वाइड वाइड वादू क्या पूट करना सोलुशन तो वेट ऑप सोलुशन के जगा पे हम लोग क्या पूट करेगे यहाँ पे density कुने volume किसका solution का ध्यांदो और यहाँ से यह solution यहाँ पे put कर देना है therefore weight of solvent is equal to density cross volume solution है minus weight of solute यह formula यहाँ density दिया रहेगा तब इस्तेमाल करता है और यहाँ से weight of weight of solvent find out करके यहाँ पे put कर देना यह आपका अब जानों पिटे कि यहाँ पे हम लोग monality पाहिए कभी को एक ही question के अंदर आपको find out करने के लिए कहेगा कि moality भी निकालो mole fraction भी निकालो यह फिर question में आपको given होगा छोटो look here बेटा बोट पे देखो कि moality निकालो normality निकालो moality निकालो और मोल फ्रेक्शन एक ही question में चार question दिया रहा है आपके ncrt में हैं इंटेक्स में भी है और exercise में भी यह दिया हुआ है तब ऐसा नहीं कि पीछे हम जो पढ़े वो भूल कहें कि पीछे वाले को याद रखना है ऐसे जो है हम लोग अभी आगे फर्मूलर्स को फिट से कवर रिपीट कर देंगे तब तक कहां पर नोट करो कर देखिए हम लोग जो पढ़े चुके हैं पीछे कि उसको भी आप इसके नीचे लिख लिएंगे कि आप याद है तो वेरी गुड नहीं याद है तब भी वेरी गुड मॉलरिटी क्या पढ़े हम लोग एंड़ी क्रोस वान थाउसेंड डिवाइड़ वालूम इन मिलिलीटर किसका वालूम था सोलूशन का और यह जो है डब्लू बी अपॉन एम बी इस इक्वाल टू वान थाउसेंड डिवाइड़ वालूम इन मिलिलीटर ऐसे तो बहुत सब्सक्राइड रही है इसके बाद नॉर्मिलिटी हम लोग पढ़ें बस कुछ नहीं करना है मॉनिलिटी क्रोस वैलंजी फैक्टर और वैलंजी फैक्टर बराबर हम लोग पढ़ चुके हैं क्या था वैलंजी फैक्टर टोटल चार्ज ऑफ के डायन और एन अधा टोटल को मैगनिटूट लेते हैं वैटीट फॉर्म लीटोट टोटल चार्ज अव्फ के डायन के डायन पोजेटिव चार्ज है और एन आयन्स यह सारा चीज़ हम लोगा यूज होगा सिरिज फाइट में एन इस निगेटिव चार्ज है अच्छा अब इसके बाद हैं मोल फ्रेक्शन हम लोग पढ़ेते हैं मोल फ्रेक्शन ओफ ए ए फॉल्वेंट क्या था मोल ओफ ए डिवाइड़ वाई एन ए प्लस एन वी ठीक है एन ए प्लस एन वी यह हमारा क्या निकल गया मोल फ्रेक्शन निकल गया और मोल बराबरत आप जानते हैं यह क्या होगा एन ए अगर निकालना रहा है तो वेट ओफ ए मोलर मास ओफ ए यह पढ़ चुक है हम लोग और एन वी यहां भी देखो एन वी पढ़ा होगा रहा एन वी इस इकल टू वेट ओफ बी मोलर मास ओफ बी यह सारे फॉर्मूला को लर्म कर लेना है जब ए मालूम हो गया तो एक् सब्सक्राइब यह मालूम है देर्फोर एक्स वी इक्वल टू क्या होगा वाण माइनस है वाण माइनस एक से इसको नोट करो इस सारा फॉर्मूला भी जो है नुमर्कल में काम आएगा और देखों क्लास 11 का वीडियो जो है अब लोड करने जा रहे हैं जो भी आपके ठीक है इसको नूट करो और सब्सक्राइब करना बिता नहीं बुलना ठीक है इसको नूट कर लो अब देखो मॉलेलीटी का जो है हम लोगा नुमर्कल जो है कैसे बनेगा इसको फरमूला याद है अब देखो सिंपल फर्वुला एकदम लॉलीपोप कुश्चल से ही, what is the morality of a solution containing 18 gram of गुलकोच, गुलकोच खायो ना, मिटा मिटा पाउडर, वाइट पाउडर है, in 250 gram of water, यहाँ देखो, कैसे solution बनना है, यह solvent है, 250 gram h2o है, ठीक, यही आपका w a हो गया, और इसमें जो है, गुलकोच गुलकोच खायो भी जो है, कितना है, एटीन का, यही डबनू भी है, और यही देखो, वेट भाई वेट रिलेक्शन सीप, वेट वेट किसका, तो गुलकोच का, solute का, और डबनू ही किसका होगा, solvent का, अब हुम आप फॉर्मूला लाजाने, यह दम सिंपल फॉर्मूला, म, वेट ऑफ बी, डिवाइड़ वाई, मोनल मास ऑफ बी, मोनल मास ऑफ बी, इंटू, 1000, डिवाइड़ वाई, वेट ऑफ, ए, ए फ़र, सान्वेट, यहाँ पे, मोनल मास गुलकोच का, क्या होगा, यह लिख लो, मोनल मास गुलकोच अगर निकालोगे, C6, H12, O6, तो यहाँ पे सबका मोनल मास आता है न, 12 इंटू 6, सॉरी, 6 इंटू 12, एटामिक मास 12 है, 12 इंटू 1, और 6 इंटू 16, यह सभी का, मंटिप्लाई होगा, और एडिशन होगा, तो यहाँ पर आजाएगा, 180, याद रखो तो, याद रखे रहो, हर बार एक्जाम में इतना करोगे, टाइम लैप्स करेगा, ठीक है, अब यहाँ पे, 180 ग्राम हो जाएगा, यानि इसका मोलर मास हो गया, 180 ग्राम, अब है रूपूट करके सुट करो, कितना है, 18, 180, 180 क्रोस, 1000 इवाइड बाई, 250, कितना होगा बाई, देखलो, जल्दी से, 254 जा, 1000, 18, 18, कैंसिल हो गया, 4 बाई 10, क्या है हमारा, पॉइंट फॉर, तहीं जांसर है, इसलिए बोलें, कि ये एकदम, लॉलिपॉप है, आपका, पॉइंट फॉर इसका, मॉनलिटी हो गया है, नोट कर लो इसको, अब हम लोग, नेक्स प्रॉब्लम देखते हैं, इसको नोट करो, 1, 2, 3, इस्टार्ट, फॉर नेक्स कोश्चन, नेक्स कोश्चन, प्राई करो, इस कोश्चन में क्या है, सिर्ट एप, अब हम बताये कि पिछले दे, पिछले क्लास में है, कि, मोल फ्रेक्शन हम लोग, क्या होता है, पड़े हुए हैं, अब यहाँ पे, मॉनलिटी नहीं बोलके, क्या बोला है, मोलल कॉंसंट्रेशन, अब यहाँ पे जो मोलल कॉंसंट्रेशन है, और मोल फ्रक्शन हम लोग प्रिवियस लें सब पढ़े हुए है जीरो वन सीट में होगा अब देखो यहां पर कहता है एस तो सिरप समझते हैं कब सिरप बोता है क्या हो सोलुशन है कब सिरप यहां पर चीनी का घोल है उसको हम लोग बोल रहे हैं सुगर सिरप आफ वेट 214.2 14.2 ग्राम जो सोलूशन का वेट है 214.2 ग्राम है सुगर किता है 34.2 ग्राम सुगर है फॉर्मूला सुगर का सी ट्वेल एच ट्वंटीटू ओ इलेगन मोलर मास का फिर जरूरत पढ़ेगा आपको क्यालकुलेट मोलर कॉंसेंट्रेशन और मोल फ्रेक्शन निकालना है पिछले क्लास की तो रसे तो यहां पे एक सोलूशन बनाओ आप यहां से आप तुम देख रहे हो कि सोलूशन यह है सुगर सोलूशन यह सीरा का वेट कितना है इतना लंबा लिखने से भाइदा नहीं है बस वेट आफ सोलूशन 214.214.2 ग्राम अब इसमें जो सुगर है रहे है दिसोल्ब है 34.2 ग्राम सुगर है यानि इस इस वेट आफ बी अब वेट आफ ए कहां है बाई हमारा कुशन सुन होगे वेट आफ है क्योंकि ए में जो कह रहा है मोलर कॉंसंट्रेशन यानि मॉलरीटी इसी को मॉलरीटी बहते है एन इक्वल टू वेट आफ बी मॉलर मास आफ बी क्रॉस वान थाउजिंट क्रोस वेट आफ इस वेट आफ ए आफका यहां सॉल्वेट नहीं है सॉल्वेट क्या हो बाणी सोल्यूट क्या हो गया चीनि बच्पंसे आम लोग चीनि और पानी जो है सोलूशन देख रहे हैं यूज कर रहे हैं अच्छा अब यहां पर वेट अब भी जो निकानों के थादी फॉर पॉइंट टू क्रॉस वान थाउजन अब दो चीज़ां निकालना है एक हेटा है मोलर मास भी तो मोलर मास भी निकानों के फॉर्मूला जो है हमारा मोलर मास का मोलर मास भी विरुसितर से सी ट्वेल्व एक्ष टॉन्टीटू ओर एलेवन ठीक है यह चीनी यह सब को काउंट करोंगे 342.342 ग्राम यह निकालते हैं अब वेट आप सोलूशन कैसे निकलेगा कामाना कि याद करों में पढ़ेते सोलूशन में क्या होता है कि वेट आफे पानी प्लस चीनी सोलूशन मालूम है यह निकालना भी तो टब्लू भी क्या होगा सोलूशन 214.2 माइनस यह इधर चला जाएगा यह साइड लेगा हम लों यह किता है 34.2 आजाएगा 180 ग्राम देखो गट्यारा 180 जिरो हो जाएगा फोर फोर जिरो एलेवन से चार गया एट वन यह सारा शीज़ा निकल गया वेट आफ बी जो है अब क्या होगा वैलू पूट करो भी हमारे क्या है 342 342 निकाल दी क्रॉस वेट आफ एक इतना निकला है वान एंटी यहां पे वान एंटी अब देखो असान से कट जाएगा एक जिरो से एक जिरो यह कट अब जो है एक पॉइंट मुल्टिप्लाइव रट्टेंस यह कट गया अब यहां पे जाओगा इस और इस कैंजिल तेना पॉण कितना होगा एटी यह हमारा है तेना पॉण एटी कैलकुलेट करो कितना आएगा जल्दी से कैलकुलेट करो हो गया है यह आजए डावकर पॉइंट फाइव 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 इस तरह से और इसको हम लोग ले लेगें पॉइंट फाइव सिक्स यह हमारा मॉले निटी आया अब से के पार्ट हमारा नोट कर लिए होके से के पार्ट जो है किया है मोल फ्रेक्शन आफ सुगर मोल फ्रेक्शन आफ सुगर निकालना है ओनने नोट कर लिए चलिए अब मोल फ्रेक्शन आफ सुगर हम लोग को निकालना है कैसे निकालना लेगे तो मोल आप सुगर डिवाइड़ बाई मोल आप सुगर प्लस सॉल्वेंट में हमारा क्या है वेट ऑफ यह क्या है पानी है वेट ऑफ वाठर वाठर के लिए डब्लू यह क्या है वाठर सुगर सुलुशन होना यह वाठर है हमारा अब जो है दो चीज़े निकालना मोल मोल आप सुगर यानि सुल्यूट यह हमारा भी है वेट ऑफ वी अपॉन मोल और मास ऑफ यह निकालोगे तो भी का वेट कितना दिया है नहीं सॉलुशन भी का वेट उपर में देखलो थिरी फोर पॉइंट्टू और मोलर मास कितना देखो नीचे में दिया है हम लोग निकाले गुल्गोज का मोलर मास थिरी फोर्टी टू क्या हुआ पॉइंट वान अम मोल अफ वाटर वाटर हमारा क्या है ए वेट ऑफ ए डिवाइड बढ़ी मोलर मास ऑफ ए वाटर का वेट कितना वेटा दिया होगा वेट ऑफ ए मोलर मास ऑफ ए मोलर मास ऑफ ए जो निकलेगा यानि वाटर और वाटर का फ़र्मूला है एच्ट्वो निकालो कि तो क्या हुआएगा 18 ग्राम निकला तो 180 यहाँ पे लिखे हम लोग 180 डिवाइड बाई अब है लूपूट कर विशूट कर सुगर है सुगर के लिए इस दिख रहे हैं क्या होगा पॉइंट वान और नीचे यहाँ पर लिखेंगा पॉइंट वान प्लस तैन कितना हो जाएगा तैन पॉइंट वान डिरेक लिख दिया हम लोग 10.1 पॉइंट से पॉइंट क्या जाएगा तैन पॉइंट से पॉइंट क्या जाएगा यहाँ पर आजाएगा पॉइंट 0099 यह हमारा जो है मोन फ्रैक्शन ऑफ सुगर तो देखों मॉनिलिटी के कोश्चन में मोन फ्रैक्शन मॉनिलिटी के कोश्चन में जो हमारा थर्ड प्रॉब्लम है किट्कैट प्रॉब्लम है किट्कैट खाया ना इसा लगता है टिक टॉक नहीं किट्कैट अब देखों यहां पर जस्टिस के ऊपर कोश्चन सिखा लगता क्या कहता है एक और से इसको कोपी कर लेना जल दी से कोपी कर लो कर लो कर लो कि कोपी कर लो कि कोश्चन लिखते हैं कि टाइप से ओ पास करके नोट्स बनाते चलो कि कहाएं कि अभी स्कूल और कोचिंग खुरने वाला नहीं है कि वीच में थोड़ा सा यह वीडियो जो है थोड़ा लेट हो गया है चार पांस दिन है कुछ इसलिए लेट से बना है कि अब देखो हुआ है यहां पर थोड़ पॉस्चन देखो दिए इसके दर अन्म बताये दिखलें धिकल्ट अ कि इसकोश्चन भी क्या कहां कर रहा है कोमेर्शियानी एवेलेबल सेंपल आप सल्कूरिक एशीड एश्टो सफोर इस 15 परसेंट वाइवेट हमनों फस्ट कोश्चन सीरीज में इसा पढ़े थे 15 परसेंट वाइवेट डेंजी दिया है कैल्कुलेट क्या दिखा हुआ है कैल्कुलेट मॉलेटी नॉर्मलीटी मॉले कि यह आपके पास है अब इसे कैसे सॉल्व करो देखते रहो बिटा मोबाइन नहीं मोबाइन डाउन करो मॉबाइन बंद करो लुक यह अब कहता है को मैं से लेविल मॉलेटी निकालना है अब यहाँ पर देखो यह एच्टु एसफोर है है यह इसका उताव हो थे था है अब इसका मतलब हो पटाइते कि बीवाई इसका में बताया हुआ 15 by 100 पाइं मेट है तो हम इसको क्या पढ़ेंगे है जल्दी बोलो अब बोलो बिटा बोलो 15 ग्राम है एक स्ट्वेस फोर अधियो है वेट और वाइट है यानि के हंडेट ग्राम सोलूशन हो जब डेंसिटी यहां के कोश्चन में गिवेन है कोश्चन में हमारे देंसिटी गिवेन है है वाण पॉइंट वाण ग्राम पर मिलीलीट है तो देंसिटी से हम लोग वालूम निकाल देंगे वेट आप सोलूशन देखो अ अब लोग पढ़ें है देंसिटी इक्वेट आपसोलूशन डिवाइड वाईड़वाई वाई ग्या होगा वालूम तो फॉलूम है, मॉलरिटी निकाल ला है, फर्स्ट कोश्चन में, फर्स्ट कोश्चन में हमी क्या निकाल ला है, मॉलरिटी कैपिटल M, जा पढ़ेते हैं, वेट आप बी, मॉलर मास आप बी, क्रॉस, 1000 याद करो, कोश्चन में कहीं भी देखिए, वालूम गिवेन नहीं है, हम लोग जो कोश्चन पीछे पढ़ चुके हैं, प्रिविएस क्लासेस में हैं, कि वालूम या नहीं गिवेन, जो वालूम नहीं गिवेन हैं, तो क्यों यहां से निकालेटें, और क्रॉस मॉल्टिप्लिकेशन करो क ओटें यहां भी करता और यहां डी करें, टाहते हैं हम 100 ग्राम मृमिलिय्टर में ग्राम कीओं जळाती हैं, ते ग्राम और यहां मिलिलीलीटर करल काल यादर ना कि पर मीलिलीटर है इनवर्स में है बहुत बादर कर से दिवाइड़ है उपर आइस तरह से डिवाइद में लिखा अब यह उपर पूट पर सुट करो डबलुवी वेट कितना है थिया हो एए भी फिप्टीन क्रोस वन थाउजेंट मोलर मास कितना होगा जल्दी बताओ इसका मोलर मास हम लोगेश्ट में सब्सक्राइब कितना पढ़ चुके है दस बार एकी चीज नहीं 98 नाइन्टी एट ग्राम है तो देख आल दीजेस का बहुत बार पढ़ेंगे हैं यह लोग 98 है क्रोस बॉलुक कितना हो जाएगा 100 क्रोस कितना वन पॉइंट वन पॉइंट वाट पॉइंट वाट चुके केंसी लोगे का 10 से मल्किप्लाई होगा 11 15 क्रोस 11 दिवाइड वाई 98 फिटीन दे इलेवन से मल्किप्लाई करो कितना है क्रोगे 165 आ रहा है और 165 को 98 से डिवाइड करो जल्दी से 158 को 98 से डिवाइड करो यह तो बारा अंसर है होगया है चल वन पॉइंट है देखला है हंडेड की तरह है 1.68 अब जब मॉलेविटी कर लिया तो नॉर्मिलिटी एक तो मसाने चुटकी बचाओ काम तमाम और काम तमाम होगा अब देखिए नॉर्मिलिटी क्याता फॉर्मुला एक टो अब रुबिटा मॉलेविटी क्रोस वैलेंजी फैक्टर मॉलेविटी हमारे पास है वान पॉइंट इसका वैलेंजी फैक्टर यह प्लस वन यह माइनस टू को इससे मंटिप्लाई करो वन से टू वान को यहां है वान है टू से मंटिप्लाई करो इतना हैगा टू वैरंसी फैक्टर इसके कितना है टू से मंटिप्लाई करो है तो शिक्स्टी इस टू जाज सिक्स्टी रिमेंडर वर ट्वेल्व ठर्थी रिमेंडर वन गवार के तो जैगा थे तो थोड़ा साथ एक ही एक ही प्रॉब्लम में सारा चीज कि आप अब अर्वी कापी करो जल्दी से अब थर्ड में आ रहा है निकालने के तो मॉनिलीटी ऐसे निकलेगा कपी करें जल्द से बढ़ जाते हैं को करो काफी करो को अब जा है मॉनिलीटी निकालना है कि साहज चीज दिया आपके पास सब कहां दिया देखाएं लेकिए सबकार फर्मूला के अपड़े है वेट ऑफ बी मोलर मास ऑफ बी क्रोस वन थाउजन डिवाइड़ बाइड़ वेट ऑफ अब क्या है दो चीज आपके सामने नजर आ रहा है बी कितना है 50 और यह कितना मोलर मास 98 यह तो फिक्स है क्रोस वन थाउजन अब एक आज से निकालेंगे यह पियर और यह सोलूशन है तो यहां से देख लो इसी को उपर लो तो वेट ऑफ ए बराबर क्या होगा वेट ऑफ सोलूशन माइनस वेट ऑफ इस सोलूशन में सोलूट जो डला है उसको माइनस कर दो तो जो निकलेंगा वो सॉल्वेंट निकाल जाएगा कितना हंडेड माइनस फिप्टी सोलूशन यह है यह स्टूशन फॉर घटा तो इस पर से रिमेंडन जो बचा 85 ग्राम यह हमारा जो है वेट ऑफ इतना अब कुछ बचा है अब जा करना है कैल्पुलेशन करना है 85 कैल्पुलेट करो जल्दी करो जल्दी करो करो जो किया कैल्कुलेट करो जो जो ऑनन वाइंट करो जो है आए वाल जाहीं से पास्कार किक प्लाट